हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, सैनिक स्कूल का जो आप सभी ने exam दिया था 28 जनवरी को, उसके Answer Key आ चुकी है। आप अपनी OMR सीट देख सकते हैं, जो आपने रिस्पांस दिए थे, जो भी क्वेश्चंस आया था, ठीक है, उसको देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको डाउट है कि आपकी OMR सीट नहीं है, कुछ उसमें दिक्कत है, तो आप उसको चैलेंज भी कर सकते हैं, उसके लिए क्या प्रोसेस होगा। साथ में Answer Key, प्रोविजनल Answer Key पब्लिश की गई है, तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है कि इसका आंसर ये नहीं ये वाला हो सकता है, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं प्रॉपर एक्सप्लेन करके। इसका क्या प्रोसेस है मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा, पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला वीडियो। ऑफिशियल वेबसाइट भी बताऊंगा, कहां पे आपको Answer Key चैलेंज का ऑप्शन मिलेगा, कहां से लॉगिन करना है आपको, ठीक है, डैशबोर्ड कहां से ओपन होगा, सब कुछ मैं प्रोसेस समझाऊंगा। बिल्कुल स्टार्टिंग से लास्ट तक वीडियो देखना है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को जो भी सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे हैं उनको वीडियो जरूर शेयर कीजिए, ताकि उन तक सही समय पर सही इंफॉर्मेशन पहुंच सके, ठीक है। चलिए तो देखिए ऑफिशियल वेबसाइट यहां पे आपको दिख रही है, एच टी टी पी एस, इसका exam dot N T A dot A C dot in I A I double S double E, ठीक है। यहां पे जाना है आपको, ये आपको एड्रेस बार में सर्च करना है, ठीक है। तो ये आपको यहीं मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए मैं आपको प्रोसेस बताता हूं। जब आप इसको सर्च करेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा ओपन होगा, जो पहला लिंक ओपन होगा उस पर क्लिक कीजिए आप। क्लिक करने के बाद देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, all India Sainik school entrance exam की, है ना। देखिए यहाँ पे एक साफ साफ लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं जूम करके बता दूं, click here for answer key challenge, यहाँ पे दिख रहा है क्लियर। साथ में देखिए यहाँ पे आया होगा, यहाँ पे एक और चीज देख सकते हैं, public notice display of OMR answer sheet recorded response and provisional answer. Provisional answer मतलब क्या है, मैंने आपको पहले ही बताया ना कि result से पहले एनटीए द्वारा एक Answer Key पब्लिश की जाएगी कि हमारे अनुसार उत्तर आंसर जो ये है। अगर आपको किसी क्वेश्चन को चैलेंज करना है कि इसका आंसर ये नहीं है ये होगा, ठीक है, तो क्या होगा, फिर आप उसको वहां प्रॉपर एक्सप्लेन करके पीडीएफ फाइल अटैच करके उसकी कुछ फीस है उसको सबमिट करके आप चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद एनटीए फाइनल Answer Key पब्लिश करेंगी, ठीक है। फाइनल Answer Key पब्लिश होने के बाद आपका स्कोर कार्ड और result आ जाएगा। क्लियर। चलिए अभी मैं प्रोसेस समझाता हूं। पहले हम क्या करते हैं, इसको यहां जाने से पहले एक बार पब्लिक नोटिस पढ़ लेते हैं, ठीक है। ये देखिए आ गया पब्लिक नोटिस, किससे रिलेटेड है, आज की डेट यहां पे हुई है पच्चीस दो दो हजार चौबीस, ठीक है। OMR सीट, तो देखिए सबसे पहले यहां पे लिखा हुआ है क्या, डिस्प्ले ऑफ OMR सीट। देखिए अगर आपको अपनी OMR सीट देखनी है तो इसके लिए कोई फी नहीं लगेगी आपको। नॉर्मल आप अपनी Answer Key जो OMR सीट है, जो आपने रिस्पॉन्ड किसी जो भी आपने उसमें टिक गोले भरे थे ना, वो आप देख सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल देख सकते हैं। यहाँ पे केवल देखने, कब तक देख सकते हैं, देखिए कब तक ये इस साइट पर रहेंगे, अवेलेबल अप टू कब तक, 27 फरवरी 2024 तक, ठीक है, शाम को साढ़े पांच बजे तक ही रहेगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको देखिए यहाँ पे फिर लिखा हुआ है in case they want to make any revision on their recorded response after viewing OMR sheet answer sheet they can do so by applying online, ठीक है, answer side by paying non refundable fees, ठीक है, रिफंड नहीं होगी आपकी फीस, सौ हंड्रेड रुपीज आपको पेमेंट करना होगा। कब तक? देखिए सत्ताईस दो दो हजार चौबीस तक। यहाँ पे लिखा हुआ ना, आप देख सकते हैं, फ्री में देखना है देख सकते हैं, लेकिन आपको उस पर कोई डाउट है या उसको चैलेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो फिर आप क्या है यहाँ पे सौ रुपए की फीस के साथ, ये फीस रिफंड नहीं होगी। अगर इसमें कुछ भी आपका सुधार होता है, ठीक है, कुछ भी होता है तो आपको करके दे दिया जाएगा। यहाँ पे आपको अलग से एक एक को इंडिविजुअल यहाँ पे नहीं आएगा, है ना। चलिए यहाँ पे वही चीज लिखा हुआ है, no information in record will be sent to individual candidate, okay. चलिए अब देखिए, अब Answer Key, Answer Key कैसे देखेंगे, मैं अभी आपको एक एक स्टेप भी बताऊंगा, ठीक है। Answer Key, Answer Key को चैलेंज करना है तो जो उनके द्वारा आंसर है कि प्रोविजनल Answer Key वो पब्लिश कर देंगे। अगर आपको इस क्वेश्चन में डाउट है कि उनके द्वारा बताया गया पहले क्वेश्चन का आंसर ए है लेकिन आपके अनुसार बी आ रहा है, ठीक है, तो वहां पे आप टिक करेंगे और जो भी उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स है उसको आप सबमिट करेंगे, इसका फीस पेमेंट करेंगे, जितने भी क्वेश्चन में डाउट है वहां पे टिक लगाने का ऑप्शन आएगा, मैं अभी आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो इसके लिए फीस लगेगी, अगर क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो टू हंड्रेड रुपीज, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या लिखा हुआ देखिए, the candidates who are not satisfied with any answer key, ठीक है, may challenge the same by filling an online application form only and paying a non-refundable fee 200 rupees, okay, per question. Challenge it through debit or credit card, internet banking up to कब तक, कितना है, 27, याद रखिएगा डेट यहां पे साफ साफ लिखी हुई 27, क्लियर है। यहां पे कितनी लगेगी फीस, टू हंड्रेड रुपीज, है ना। चलिए इसके बाद देखिए, इसके बाद कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है कि no challenge will be without receipt of processing fee, मतलब, मतलब कोई भी आप चैलेंज मतलब बिना प्रोसेसिंग फी के रिसिप्ट के आपका कोई भी चैलेंज वहां पे मान्य नहीं होगा। Challenge made by the candidate will be verified by the panel of, जो भी आपने जैसे किसी सब्जेक्ट में किसी क्वेश्चन में आपने डाउट या चैलेंज किया तो वहां के जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट होंगे पैनल बैठ के आपको डिसाइड करेंगे कि उनके अनुसार ये सही है कि नहीं, चेक करेंगे, इसके बाद फाइनल Answer Key पब्लिश होगी, है ना। चलिए सीधा आपका क्या बेस्ड ऑन, अगर आप मान के चलिए उसमें चेंज होता है, Answer Key में कोई चेंज आता है तो क्या होगा, फिर सीधा आपका जो फाइनल जो Answer Key आएगी उसके आधार पर मेरिट लिस्ट जो आपका स्कोर कार्ड होगा result आ जाएगा, ठीक है, उसको चेंज कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं अगर उसको सही पाएगा तो बिल्कुल आपका चेंज कर दिया जाएगा, है ना। चलिए यहाँ पे लिखा हुआ है देख लीजिए, और साफ साफ लिखा हुआ ना, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि form only and paying non refundable fees of two hundred rupees per question challenge है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है। चलिए अब आगे देखते हैं हम ये ये वाला जो देखें यहाँ पे आ गया था अपना, आपको मैंने बताया यहाँ पे click here answer key challenge, click here, देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, ठीक है। क्लिक करने पर ऐसा आएगा, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे इंटर करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं और जूम कर देता हूँ, क्लियर दिखेगा। देखिए answer, application number, date of birth और यहाँ पे जो कैप्चा कोड लिखा है वो अलग अलग कैप्चा कोड आएगा, वहां पे इंटर कर दीजिए। इंटर करने के बाद कैसा डैशबोर्ड आएगा मैं बता दूं आपको, ठीक है। जैसे ही आपने इंटर किया, इंटर करने के बाद देखिए ऐसा, ठीक है, ये यहाँ पे अपना कैप्चा कोड या जो लॉगिन जो है application number, date of birth डाला, इसके बाद ऐसा पेज आ जाएगा। देखिए ऐसा आएगा, ठीक है। एक आ जाएगा, एक में लिखा रहेगा चैलेंज Answer Key, व्यू चैलेंज और Answer Key, एक में रहेगा व्यू OMR सीट जो आपको ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जो OMR सीट वाला ऑप्शन जो आएगा, ठीक है, देखिए ये वाला ऐसा एक आ जाएगा, ऐसा कैंडिडेट डिटेल, एप्लीकेशन नंबर आएगा, कैंडिडेट का नाम, father name, gender, book number, class रहेगा। चैलेंज Answer Key, अगर उस पर क्लिक करेंगे तो आपको आंसर शो होंगे पूरे कि एनटीए के द्वारा जो पब्लिश की गई Answer Key उसके आंसर क्या है। अगर आप किसी क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो यहां से कर सकते हैं। देखिए ऐसा ऑप्शन आएगा, जैसे उनके अनुसार पहला क्वेश्चन है उसका करेक्ट करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप दूसरे को चैलेंज करना चाहते हैं, मान के चलिए इसको चैलेंज करना चाहते हैं कि आपके अनुसार ये वाला सही है, मैं आपको बता नहीं रहा हूं कि यही आंसर, बस आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। इस पे तो इस पे क्लिक करेंगे, नीचे देखिए क्लेम Answer Key लिस्ट अपलोडेड, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिस्ट अपलोड करेंगे, उसके बाद बाकी पेमेंट करके आपका प्रोसेस कर सकते हैं, ठीक है। या फिर नन ऑफ दिस आ रहा है, या फिर कुछ भी आपके अनुसार जो भी कि इसमें से कोई भी आंसर नहीं है, तो इस हिसाब से यहाँ पे सकते हैं, है ना। इसका जो भी आप रिस्पॉन्ड करेंगे उनसे उसके अनुसार आपको दिखेगा व्यू चैलेंज ऑन Answer Key जिस पे भी आप किए रहेंगे, है ना। इसका देखिए यहाँ पे इसमें क्या होगा, चैलेंज OMR सीट, तो OMR सीट को यहाँ कहीं पे देखिए व्यू OMR सीट, यहाँ पे व्यू का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। व्यू या फिर कुछ लिखा रहेगा, है ना, व्यू लिखा हुआ आपको आपको वहां पे दिख जाएगा व्यू Answer Key, तो वहां पे क्लिक करेंगे तो OMR सीट आप अपनी देख सकते हैं, ठीक है। नॉर्मल देखने के लिए फीस नहीं है, अगर उस पर चैलेंज करेंगे तब आपकी फीस लगेगी, है ना। याद रखिए डेट आज 25 है, दो दिन का ही समय है केवल, है ना। साथ में मैं आपको बता दूं, आपके जो भाई बंधु होंगे, छोटे भाई बहन जो नेक्स्ट ईयर के लिए नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल या rms की तैयारी कर रहे हो, उनके लिए हमने अपना नया बैच, बिल्कुल लाइव बैच लॉन्च कर दिया है, तेजस लाइव बैच, जिसमें क्लासेस स्टार्ट हो रही है एक मार्च से। बिल्कुल आपकी पढ़ाई लाइव होगी, जो भी आपके डाउट होंगे ऑडियो के माध्यम से, कमेंट के माध्यम से लिए जाएंगे और क्लास में ही सॉल्व कर दिए जाएंगे। मतलब क्लास में ही, लाइव क्लास में ही आपके डाउट सॉल्व हो जाएंगे। बच्चे ऑडियो के माध्यम से अपने डाउट पूछ सकते हैं, कमेंट के माध्यम से, तो बहुत अच्छे से उनको पढ़ाया जाएगा। बिल्कुल सिलेबस समय से कंप्लीट होगा, रिवीजन के लिए पर्याप्त समय मिल जाएगा। डेट याद रखिए एक मार्च से पहले पहले अगर आप इनरोल कर लेते हैं तो फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज का आपको स्पेशल डिस्काउंट मिल जाएगा। एक मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो रही है। साथ में सैनिक स्कूल की तैयारी करना चाहते हैं, सैनिक अल्फा हमारा बैच है, जिससे बहुत ही अच्छे ढंग से आप सैनिक स्कूल 2025 की तैयारी कर सकते हैं।
नवोदय विद्यालय 2025 की तैयारी के लिए हमारा बैच है नवोदय अल्फा। साथ ही अगर आप तीनों की कंबाइन navodaya vidyalaya, sainik school rms की तैयारी करना चाहते हैं, उसके लिए हमारा रिकॉर्डेड बैच है अर्जुन बैच। साथ ही लाइव बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा तेजस बैच एक मार्च से स्टार्ट हो रहा है, उस पर इनरोल करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और उसमें इनरोल कर लीजिए। अगर इनरोल करने में कोई दिक्कत आ रही है तो हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। साथ ही टेस्ट सीरीज है चैप्टर वाइज, इसमें सबकी तैयारी हो जाएगी। नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल, rms, यानी यहाँ मैथ्स भी मिल जाएगा आपको, बिल्कुल चैप्टर वाइज डिवाइड रहेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिक्स रहेंगे उसमें, ठीक है। तो कौन कौन से क्वेश्चन है, जैसे मैथ्स के क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, जीके के, जीआई के, लैंग्वेज, हिंदी, इंग्लिश, मेंटल एबिलिटी, सब कुछ कवर होगा इसमें, ऑल exam है ना। इसको आप इनरोल कर सकते हैं। इसमें करना कैसे है, प्ले स्टोर पे जाके द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद वहां पे आपको कोर्सेज दिख जाएंगे। जैसे आपको तेजस बैच में गए, तेजस बैच में इनरोल करना है तो उस पर क्लिक कीजिए, नीचे I am interested का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो जिस नंबर से भी लॉगिन किया वहां अगर उस नंबर से व्हाट्सअप है तो व्हाट्सअप पे बाय नाउ का मैसेज चला जाएगा या नॉर्मल, ठीक है, उस पर बाय नाउ पे क्लिक करके यहाँ पे लिंक आएगी, उस पर क्लिक करके आप नॉर्मल पेमेंट कर लेंगे। पेमेंट करने के बाद आपका जो हो गया कोर्स में आप इनरोल हो जाएंगे, है ना। साथ में द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को आप सभी जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लें, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम सबसे पहले आपको बताएंगे, जितने भी result से रिलेटेड, Answer Key से रिलेटेड या कुछ भी exam से रिलेटेड, सबसे पहले आपके पास हम आंसर क्या आएंगे, तो आप सभी जुड़े रहिए, ठीक है। और साथ में द्रोण स्कूल के ऑफिशियल चैनल और द्रोण स्कूल के क्विज चैनल को आप सभी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं, बच्चे अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं यहाँ, ठीक है। इसको आप सभी ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम पे जाकर, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। साथ ही अभी जो भी नए बैच से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में आपको बताना था कि ये OMR सीट आपकी आ चुकी है, रिकॉर्डेड रिस्पांस आप अपने देख सकते हैं, Answer Key भी आ चुकी, प्रोविजनल Answer Key, ठीक है, फाइनल नहीं है। आप चैलेंज करेंगे, सभी बच्चे चैलेंज करेंगे, जो समय दिया गया आपको कब तक, सत्ताईस फरवरी तक, ठीक है। आप चैलेंज कीजिए, उसके बाद उस पर एनालाइज किया जाएगा, पैनल बैठेगा, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स बैठेंगे, इसके बाद उस पर डिस्कस होगा फाइनल, इसके बाद Answer Key आएगी, देन आपका result आएगा। तो समझिए जो फाइनल Answer Key आएगी उसके बाद result आपका बिल्कुल जल्दी आ जाएगा। तो आपको पहले भी बता चुका हूं कि 10 मार्च से पहले पहले तो आपका result फिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो आप सभी जार कीजिए, जैसे ही result आएगा, फाइनल Answer Key आएगी, बिल्कुल आपको बताया जाएगा, है ना। इसके बाद कोई चेंज नहीं होगा, फाइनल Answer Key आ गई, इसके बाद वही आपकी सर, फिर उसके बाद कोई चेंज यहाँ पे नहीं होगा। तो आप सभी को अपने दोस्तों, भाई बंधु सभी को वीडियो शेयर करना है ताकि उन तक सही इंफॉर्मेशन सही समय पर पहुंच सके, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।